ये है दिल्ली दर्पण।
नमस्कार, मैं हूं अपूर्वा गोस्वामी और आप देख रहे हैं delhi darpan tv. दिल्ली में chamber of trade and industry यानी कि सीटीआई ने फूड एंड बेवरेजेस काउंसिल का गठन किया है। दिल्ली विधानसभा में हुए समारोह में इस काउंसिल की कमान the rolling plate के संस्थापक और एमडी जहान खुराना को सौंपी है। क्या है फूड काउंसिल और क्या है इसका मकसद, देखिए ये रिपोर्ट। दिल्ली में व्यापार और व्यापारियों के विकास व उनके हक और हितों के लिए काम कर रही संस्था chamber of trade and industry यानी कि सीटीआई हर सेक्टर को साथ लेकर व्यापार के नए नए आयाम स्थापित की दिशा में भी काम कर रही है। इसी दिशा में दिल्ली विधानसभा में आयोजित एक कार्यक्रम में विधानसभा स्पीकर रामनिवास गोयल और सीटीआई के अध्यक्ष ब्रिजेश गोयल की मौजूदगी में दो इकाइयों का गठन किया गया, जिसमें फूड एंड बेवरेजेस काउंसिल यानी एफ एंड बी काउंसिल भी शामिल है। सीटीआई ने एफ एंड बी काउंसिल की कमान दी रोलिंग प्लेट के संस्थापक और एमडी जहान खुराना को दी है। दी रोलिंग प्लेट के संस्थापक जहान खुराना इंडस्ट्री में लगभग दो दशक से सक्रिय हैं और इस दौरान उन्होंने कई ब्रांड्स और फ्रेंचाइजीज मॉडल लॉन्च किए हैं। क्लाउड किचन और ready to eat food session में भी उन्होंने अपने ब्रांड को स्थापित किया है। जहान खुराना ने सीटीआई के अध्यक्ष ब्रिजेश गोयल का आभार व्यक्त करते हुए इस इंडस्ट्री में व्यापार को आगे बढ़ाने के साथ साथ इस इंडस्ट्री की समस्याओं को भी सरकार तक पहुंचाने का वादा किया है।
वैसे तो गवर्नमेंट का हमें आ, हर चीज़ में साथ मिलता ही है और हम लोग जो भी काम करते हैं उसमें आ, सारे गवर्नमेंट नॉर्म्स को पूरा करके ही करते हैं। बट अब मुझे लगता है कि अगर और भी अगर कुछ आ, का, कोई भी चीज़ चाहे छोटी या बड़ी अगर कुछ रुकती है या अगर हमारी बात गवर्नमेंट तक नहीं पहुंच पा रही थी पहले, तो सी टी आई के माध्यम से, इस चैम्बर के माध्यम से मुझे उम्मीद है कि हम ये वहाँ तक पहुँचा पाएंगे।
Timber and plywood and also food and beverage का आज चैम्बर का लॉन्च हुआ है। तो ब्रिजेश गोयल जी को मैं काफ़ी टाइम से जानता हूँ एंड उनके साथ में जब जब भी उन्होंने uh, काम किया है बिजनेस को लेके, व्यापारियों को लेके, इनफैक्ट सोशल सर्विस में भी वो बहुत uh, अच्छे तरीके से काम करते हैं। तो जब उनसे मेरी ये बातचीत हुई रिगार्डिंग फूड, because हमारा जो कंपनी है उसका नाम है the rolling plate, हम लोग क्लाउड किचन चलाते हैं पूरे delhi ncr में। तो जब उनसे बात हुई तो ये एक बातों बातों में एक बात निकली कि क्यों ना हम फूड एंड बेवरेज काउंसिल भी बनाएं और एक अच्छा काम करें और आगे बढ़ के इसमें और बहुत अच्छा काम करेंगे। हम लोग अलग अलग शहरों में अभी अपने रेस्टोरेंट और क्लाउड किचन और कैफ़े चलाते हैं और आगे की प्लानिंग्स भी यही है कि अब ये काउंसिल भी बन गया है, सपोर्ट भी मिलेगा एंड इसको एक बड़े लेवल पे और आगे बढ़ाएंगे।
विधानसभा में इस मौके पर इस इंडस्ट्री से जुड़े कई और भी जाने माने ब्रांड ऑनर शामिल हुए। काउंसिल में जिन प्रमुख लोगों को जिम्मेदारी दी गई उनमें दिव्या कोहली, लक्षित कलारा को उप प्रधान, केतन कलारा, राजीव शर्मा, करण वर्मा और मंजीत पाल सिंह को सचिव पद पर नियुक्त किया गया है। सभी ने इस पर धन्यवाद करते हुए कहा कि वो काउंसिल को देश भर में फैलाने का प्रयास करेंगे।
तो अभी हमारे को सी टी आई के माध्यम से, ब्रजेश कुमार गोयल जी के माध्यम से हमें एक माध्यम मिल गया है कि हम अपनी जितनी भी चीज़ें हैं वो डायरेक्ट गवर्नमेंट तक पहुंचा सकेंगे। हम इसे और बड़ा करेंगे अपने ग्रुप को और सबका सहयोग देंगे और अच्छे से साथ मिल के चलेंगे और इसको पूरे इंडिया लेवल तक पहुंचाएंगे।
सी टी आई हमें लगता है कि हमारे लिए बहुत सपोर्टिव होगा। बहुत अभी तो शुरुआत है इंडिया में फूड बिजनेस की, we just on the stepping stones. So hopefully this is going to be a, a great, great uh, platform for us to reach.
फूड एंड बेवरेजेस council के अध्यक्ष नियुक्त किए जाने पर जहान खुराना ने सी टी आई का धन्यवाद करते हुए कहा कि उनका उद्देश्य इंडस्ट्री में शामिल सभी व्यापारियों के लिए बेहतर बिजनेस का माहौल तैयार करेंगे। साथ ही साथ काउंसिल के अध्यक्ष होने के नाते व्यापारियों की आवाज सरकार तक पहुंचाने में भी वो अपनी भूमिका पूरी सक्रियता से निभाएंगे। कैमरा पर्सन कमल के साथ अपूर्वा गोस्वामी, दिल्ली दर्पण टीवी।
latest खबरों के लिए सब्सक्राइब करें हमारा यूट्यूब चैनल या फिर लॉग ऑन करें W W W dot Delhi Darpan T V dot com. खबरों की कवरेज और विज्ञापनों के लिए संपर्क करें।